Welcome to everyone. So आज हम बात करेंगे French Revolution के बारे में। तो देखिए, France ki kraanti क्यों हुई थी। France ki kraanti को समझने से पहले हमें समझना होगा कि उससे पहले की हिस्ट्री और उससे पहले का स्ट्रक्चर, हायरार्किकल स्ट्रक्चर कैसा रहा था फ्रांस में। तो देखिए, अगर बात करूँ एटीन सेंचुरी में, तो जो फ्रांस था वो तीन क्लासेस या तीन एस्टेट्स में डिवाइड था, जिसमें सबसे पहली एस्टेट थी क्लर्जी, जो कि पादरी होते हैं किसी चर्च के, काफ़ी डोमिनेटेड होते हैं, रिलीजियस सेरेमनीज कंडक्ट करवाते हैं, उन्हें क्लर्जी कहा जाता है। दूसरे थे नोबल्स। तो नोबल्स काफ़ी ज़्यादा पावरफुल हुआ करते थे क्योंकि मिलिट्री और जितने भी गवर्नमेंट सर्विस पब्लिक ऑफिशियल्स होते थे उन पे नोबल्स का कंट्रोल हुआ करता था। और सबसे लास्ट क्लास या थर्ड एस्टेट, जिसमें कि 90 टू 80% पॉपुलेशन हुआ करती थी, जिसमें हम मिडिल क्लासेस की बात कर सकते हैं, आर्टिजन्स की बात कर सकते हैं, सिटी वर्कर्स की बात कर सकते हैं, पीजेंट्स की बात कर सकते हैं। तो देखिए, क्लर्जी जो थे वो लार्जेस्ट लैंड ओनर थे पर कैपिटा टर्म्स के हिसाब से। और जो नोबिलिटी थे, मैंने पहले भी बताया था आपको कि गवर्नमेंट सर्विस, आर्मी और अदर पब्लिक ऑफिस में डोमिनेशन क्रिएट करते थे नोबिलिटीज़। तो अगर मैं थर्ड एस्टेट की बात करूं तो उनके पास किसी भी तरह का कोई वोटिंग राइट्स नहीं होता था। दूसरी तरफ क्लर्जी और नोबल्स किसी तरह का कोई टैक्स पे नहीं करते थे, लेकिन फिर भी उनके पास ठीक ठाक वोटिंग राइट्स हुआ करता था। तो जितना भी टैक्स बर्डन था वो बोन किया जाता था थर्ड एस्टेट के द्वारा। तो ये एक सबसे बड़ा रीज़न रहा था, सबसे बड़ी शिकायत थी लोगों की, तो इसलिए ये France ki kraanti हुई थी। तो ये एक बड़ा फैक्टर रहा है। आगे हम बात करें दूसरे फैक्टर की, तो financial problems and inefficiency in monarch system. देखिए, लुइस सिक्सटीन के अंडर जो फ्रांस था वो काफ़ी इनएफिशिएंट था। लुइस सिक्सटीन का कोई कंट्रोल नहीं था, वो एक इनएफिशिएंट रूलर साबित हुए और उनके अंडर फ्रांस जो था वो ट्रबल में था, फाइनेंशियल ट्रबल था, पैसों का काफ़ी लॉस हो गया था सेवन ईयर वॉर की वजह से। अब अमेरिकन रेवोल्यूशन को फ्रांस सपोर्ट कर रहा था, जिसमें काफ़ी ठीक ठाक पैसा खर्च हो गया था। तो ये एक अमेरिकन रेवोल्यूशन भी रहा था कि अमेरिकन रेवोल्यूशन में जितना भी पैसा खर्च हुआ था फ्रांस का, तो ये एक रेस्पॉन्सिबल फैक्टर माना जाता है कि काफ़ी गरीब हो गया था फ्रांस, तो जिसकी वजह से ये France ki kraanti आई। अब थर्ड सबसे बड़ा फैक्टर है रोल ऑफ enlightened थिंकर्स। अब देखिए, उस समय पे काफ़ी rationalism, happiness of man, democracy, liberty, secularism जैसी बातें निकल के आई किनके द्वारा, enlightened थिंकर्स जो थे। और सबसे इंपॉर्टेंट अगर मैं बात करूं तो वॉल्टेयर। वॉल्टेयर ने बात की थी कि रिलीजन वगैरह कुछ नहीं होता, ये तो सब लॉजिक्स की बात है, रिलीजन तो जस्ट लोगों को दबा के रख रहा है। तो लोगों को पता चला रैशनलिज्म के बारे में, साइंस का ज़्यादा इंक्लूजन हुआ, जिसकी वजह से लोगों को ज्ञान होने लगा कि नहीं, ये सिर्फ एक डिसरप्ट सिस्टम है जिससे हमें दबाया जा रहा है। तो एथिस्ट एंड मटेरियलिस्ट, मटेरियलिस्ट जो होते हैं, एथिस्ट यानी कि जो भगवान पे विश्वास नहीं करते हैं या कम विश्वास करते हैं, उन्हें हम एथिस्ट कहते हैं।
और मटेरियलिस्ट जो कि बात करते हैं, जैसे हमारे हिंदुइज्म में चरवाका स्कूल ऑफ फिलोसफी है, तो सिर्फ वो भगवान में विश्वास नहीं करते, वो भौतिकवाद होते हैं। तो भौतिकवादों को हम मटेरियलिस्टिक बोलते हैं। तो उनकी काफ़ी पॉपुलैरिटी बढ़ी और उन्होंने कहा कि जो मैंस की डेस्टिनी है वो उसके खुद के हाथों में है। अगर इंसान चाहेगा कि मुझे गरीब बनना है तो वो गरीब ही रहेगा सारी ज़िंदगी, अगर इंसान चाहेगा कि नहीं मुझे अमीर बनना है, मुझे ज़िंदगी में कुछ हासिल करना है, तो वो भी उसके ही हाथ में है। तो जो प्रिंसिपल था लेजी फेयर का वो ए, निकल के आया, free capital free market system का निकल के आया रोल, क्योंकि ज़्यादातर जो थे इसमें कैपिटलिस्ट लोग ही थे, वर्कर्स थे, तो वो आगे जाके कैपिटलिज्म में, फ्यूडलिज्म से कैपिटलिज्म आया और कैपिटलिज्म में फिर बाद में मार्क्स ने सोशलिज्म और कम्युनिज्म की बात की थी। तो ये देखिए ये एक पैटर्न बन रहा है। सबसे पहले फ्यूडलिज्म को किसने रिप्लेस किया? कैपिटलिस्ट ने। अब कैपिटलिस्ट को किसने रिप्लेस किया? सोशलिज्म में, कम्युनिज्म में। तो ये एक पैटर्न देखने को मिल रहा है। अभी इस केस में फ्रेंच रेवोल्यूशन में फ्यूडलिज्म सिस्टम था, किंग का रोल था, नोबल्स क्लर्जी का रोल था, जिसको अब रिप्लेस किया जाएगा लेजी फेयर यानी कि कैपिटलिस्ट के द्वारा, फ्री मार्केट इकोनॉमी के द्वारा। आगे हम बात करें किंग 16 की, तो उन्होंने एक मीटिंग बुलाई थी। उन्होंने कहा था कि उन्हें एक एडिशनल फंड्स चाहिए। तो अब जो गरीब लोग थे, जो थर्ड एस्टेट के लोग थे, उन्होंने कहा था कि देखिए हम बहुत ज़्यादा टैक्स दे चुके हैं, अब इससे ज़्यादा टैक्स हम नहीं दे सकते हैं, हमें खुद की भी रोजी रोटी चलानी है। तो टैक्स पेयर्स ने मना कर दिया इसके लिए। तो सडनली क्या हुआ, उन्होंने बात की कि हमें भी मतलब असेंबली में डबल रिप्रेजेंटेशन मिले, लेकिन जब उनको पता चला कि तीन एस्टेट्स इक्वल वोट्स में डिवाइडेड है, तो उन्होंने क्या किया, थर्ड एस्टेट वालों ने यानी कि गरीब लोगों ने, कि हम अब अपनी खुद की नेशनल असेंबली को घोषित करते हैं, अब हमें किसी से कोई लेना देना नहीं है, अब असेंबली होगी लोगों की, ना कि असेंबली ऑफ एस्टेट्स। तो जब उन्होंने मीटिंग बुलाई और जब वो रॉयल टेनिस कोर्ट में गए तो उन्होंने एक कॉन्स्टिट्यूशन बनाया फ्रांस के लिए, जिसमें कि थर्ड एस्टेट के पास भी वोटिंग राइट्स थे। तो सेकंड एस्टेट के लोगों ने यानी कि नोबिलिटी के लोगों ने सोचा कि अगर इन्होंने अपना अलग से कॉन्स्टिट्यूशन बना लिया जिसमें इनको वोटिंग राइट्स भी है, तो ये तो एक ओल्ड ऑर्डर को, जो ओल्ड सिस्टम था उसको चैलेंज है। तो इस चैलेंज इस चैलेंज से निपटने के लिए किंग ने क्या किया, अपनी सेना को भेजा थर्ड एस्टेट के लीडर्स को ख़त्म करने के लिए या रोकने के लिए। लोग और भी ज़्यादा गुस्सा हुए, वो फिर बैस्टिली प्रिजन में गए और बैस्टिली प्रिजन में जो कैदी थे उनको उन्होंने आज़ाद किया और जो आर्म्स एंड एम्यूनिशन थे, जो हथियार थे, उसके ऊपर उन्होंने कंट्रोल किया। तो जैसे ही उन्होंने बारूदों पे और गोलियों पे अपना कब्जा जमाया, तो ये एक सिंबल बन गया था राजा के खिलाफ पे रिवोल्ट, विद्रोह राजा के खिलाफ, और उसका जो अथॉरिटी थी उसको ख़त्म करने की बात की। तो बैस्टिली इवेंट के बाद National Assembly started the legislating and it adopted the now famous document of French Revolution, जिसमें कि बात की गई थी, जो नया नेशनल असेंबली बनी थी जो थर्ड एस्टेट की, उसमें बात की गई थी the rights of man and citizen. उन्होंने फ्यूडलिज्म को ख़त्म किया, जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया था। Roman control on the French church ये भी ख़त्म किया उन्होंने, सारी पावर्स ख़त्म की क्लर्जी की। तो देखिए फ्रेंच रेवोल्यूशनरी वार्स फिर शुरू हुआ 1792 से 1802 पे। अब देखिए ध्यान से समझने की कोशिश करना, अब फ्रेंच रेवोल्यूशनरी वार्स क्यों हुए थे, इसका रीज़न ये था कि जब France ki kraanti हुई थी उसमें fraternity, liberty की बात की गई थी। तो इससे क्या हुआ, जो आसपास की जो स्टेट्स थी जैसे Austria, Prussia, Savoy Italian state, अब इनको लगने लगा कि ये तो हमारे लिए भी खतरा है। अगर फ्रांस में मोनार्क सिस्टम, फ्रांस में अगर राजा का रूल ख़त्म हो सकता है तो उसी हिसाब से धीरे धीरे ये दूसरी कंट्रीज़ में भी जाएगा, यानी कि दूसरी प्रोविंसेस में भी जाएगा, वहाँ भी ये बात आएगी liberty, fraternity की, तो इसे रोकना ज़रूरी होगा। तो इसलिए उन्होंने इंटरफेयर करना शुरू कर दिया था फ्रांस में। उन्होंने कहा था कि फ्रांस का जो ओल्ड ऑर्डर है उसे फिर से रिस्टोर किया जाए, फ्रांस में फिर से मोनार्क सिस्टम आए, ताकि ये मोनार्क सिस्टम, ताकि मोनार्क सिस्टम जो हमारी कंट्री में है वो ख़त्म ना हो और ये फ्रांस में फिर से रिस्टोर हो जाए और fraternity को ख़त्म किया जाए। बाकी हम पार्ट टू में कवर करेंगे napoleon napoleon वॉर्स के बारे में। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you very much.